हेलो बच्चों, मैं आपका AR Sir Keystone coaching centre का डायरेक्टर। आज हम लोग वही पॉजिटिव इंटरेक्शन का ये तीसरा वाला रिलेशन पढ़ रहे हैं, यानी म्यूचुअलिज्म खत्म, जिसमें दोनों को बेनिफिट मिल तो रहा था लेकिन दोनों अलग-अलग स्पीसीज का भी था और वो दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकता। फिर हमने पढ़ लिया कॉमनसेलिज्म। कॉमनसेलिज्म ने हमने पढ़ा कि दो स्पीसीज होगा, वो दोनों स्पीसीज एक को फायदा होगा, एक को ना ही फायदा, एक को ना ही नुकसान। फिर हम लोग अभी शुरू करने जा रहे हैं प्रोटो Co-Operation. देखिए बच्चों, ये जो पॉजिटिव वाला इंटरेक्शन है प्रोटो Co-Operation, इसमें जो दो स्पीसीज है वो दोनों स्पीसीज एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे, एक दूसरे को फायदा भी होगा, लेकिन ये एक दूसरे से इतना ज्यादा जुड़े हुए नहीं है कि दोनों एक दूसरे के बिना मर जाएगा। इसके पास ऑप्शन रहेगा, तू नहीं कोई और सही। चलिए देखते हैं, यहाँ पर इसका तीन चार नाम है। प्रोटो Co-Operation बोलिए, इसी को फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म बोलिए, इसी को नॉन ऑब्लिगेटरी म्यूचुअलिज्म। इसमें भी प्लस प्लस का फायदा होता है। जैसे मैं बोलूं ये इस, इसका देखिए नाम सबसे पहले फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म बोलिए या फिर फैकल्टेटिव रिलेशनशिप बोलिए। फैकल्टेटिव मतलब नॉन एसेंशियल, नॉन ऑब्लिगेटरी, ये रिलेशन एकदम जरूरी नहीं है, अगर नहीं होगा तो दोनों स्पीसीज खत्म नहीं हो जाएगा। कॉमनसेलिज्म भी कुछ ऐसा था, लेकिन म्यूचुअलिज्म में एक दूसरे का खत्म हो जाएगा, साथ में रहेगा, साथ में मरेगा। कॉमनसेलिज्म में प्रोटो Co-Operation में ऐसा नहीं होगा। देखिए इसी का नाम है non obligatory mutualism, non obligatory relationship. ये इसमें no existence, no evolution, no extinction, यानी जो दो स्पीसीज है, मानिए मैं एग्जांपल लूं ए और बी, ए बी का रिलेशन है, फायदा पहुंचा रहा है। अगर मैं बोलूं इनके बीच में जो रिलेशन है वो रिलेशन अगर मैं बोलूं कि प्रोटो Co-Operation का रिलेशन है, इसका मतलब ये भी उसको फायदा पहुंचा रहा है, ये भी उसको फायदा पहुंचा रहा है, बट ए और बी में इतना गहरा रिश्ता नहीं है कि ए खत्म तो बी खत्म। कभी अगर ऐसा हो कि ए और बी का रिलेशन यहां से खत्म हो गया तो बी वही काम क्यू से करवा लेगा और ए यही काम पी से करवा लेगा, यानी ऑप्शनल है ये, तू नहीं कोई और से। लेकिन म्यूचुअलिज्म में अगर रिलेशन खत्म तो दोनों स्पीसीज मर जाता, लेकिन प्रोटो Co-Operation में ये रिलेशन में अच्छा बेनिफिट है, बट तू नहीं कोई और से। एग्जाम्पल से देखते हैं और ज्यादा क्लियर होगा। देखिए एग्जाम्पल में हम लोग देख रहे हैं राइनासोर्स एंड टिक बर्ड। जो राइनासोर होता है आपको पता है वो मड बात करता है, और जब मड बात करेगा यानी कीचड़ में माइना राइनासोर्स अपना शरीर को ले जाएगा तो वहां से मड बात करेगा तो वहां से कुछ ना कुछ इंसेक्ट्स आके इसमें चिपक जाएगा, कुछ ना कुछ टिक आके, जो टिक होता है ये बर्ड पैरासाइट होता है, सॉरी ये पैरासाइट होता है एनिमल, जो टिक होता है वो एनिमल्स के ऊपर आके लग गया, कीचड़ से आके छोटा छोटा इंसेक्ट्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके ऊपर चिपक जाता है। अब वही माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो आके इसके ऊपर चिपक गया, लीच हो सकता है, कुछ और भी छोटा छोटा जीव हो सकता है, इसको ये ऊपर आके एक बर्ड का वेट करता है। ये टिक बर्ड वो बर्ड है जो टिक्स को खाता है, यानी लाइसेस को खाता है, और ये आके यहां से इसको खाएगा और इसको रिलीफ पहुंचाएगा। यानी जो राइनासोर्स है वो मड बात करेगा और मड बात करेगा तो राइनासोर्स को वहां पर बात करेगा तो उस छोटा छोटा इंसेक्ट उसके ऊपर आ जाएगा, उसको जो खाएगा वो टिक बर्ड है। अगर मैं बात करूं क्या ये रिलेशन इतना ज्यादा एसेंशियल है कि ये बर्ड खत्म हो जाएगा तो ये खत्म नहीं, दो स्पीसीज में है सर, ये इंटरेक्शन है, ये इंटर रिलेशन स्पीसीज है, ये इंटर स्पीसीज इंटरेक्शन है, दो स्पीसीज में है, लेकिन म्यूचुअलिज्म नहीं है। फायदा क्या हुआ, बर्ड को खाना मिल गया, इसको फायदा क्या हुआ, इसका शरीर से पैरासाइट रिलीज हुआ, इसको आसानी मिला, इसको तकलीफ से दूर हो गया, लेकिन इतना ज्यादा नहीं कि ये खत्म तो ये खत्म। अगर इसको कोई और मिल जाएगा जो कीचड़ में नहाता है, ये बर्ड उसके पास भी जा सकता है, और अगर ये बर्ड नहीं आया तो राइनासोर किसी और को भी बुला सकता है। यानी ये रिलेशन इतना इंपॉर्टेंट, इतना एसेंशियल नहीं कि इसके लिए वो खत्म हो जाए। हाँ, फायदा दोनों को है। Tick bird eats insects which comes from the rhinoceros body. मैं अगर बात करूं, राइनासोर्स ने टिक बर्ड को क्या दिया, इसको फूड मिला, ये आके इसके ऊपर खाएंगे तो इससे जो इंसेक्ट्स पैरासाइट्स निकलेगा उसको ये खाएगा, इसका पेट भरेगा, उसके लिए खाना बन गया, और राइनासोर्स को भी फायदा हुआ कि रिलीफ फ्रॉम पैरासाइट्स, दोनों को दोनों तरफ से फायदा। इसका एग्जाम्पल राइनासोर टिक बर्ड के बाद एक और एग्जाम्पल क्रोकोडाइल एंड बर्ड। आपको पता है बच्चों, ये जो क्रोकोडाइल है, ये क्रोकोडाइल मांसाहारी टाइप से होता है, यानी कार्निवोर्स होता है। ये क्रोकोडाइल जब भी किसी को खाता है, इसका दांत के अंदर जबड़े में कुछ ना कुछ फंस जाता है। ये मांस जब फंसा रहता है, इसको प्रॉब्लम लगता है, इसका कैविटी खराब हो सकता है। ये ऊपर आता है, ये बर्ड्स का वेट करता है, ये मुंह खोल के बैठे रहता है। हालांकि मुंह खोल के बैठना इसका मेन काम है टेम्परेचर को रेगुलेट करना। ये बॉडी का टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए अपना मुंह को इस प्रकार से खोल के ऊपर आके बैठे रहते हैं। फिर कुछ पक्षी आते हैं और ये आके इनके यहाँ जो मांस लगे रहते हैं उसको निकालते हैं। क्या क्रोकोडाइल को फायदा हुआ? हाँ सर, क्रोकोडाइल को फायदा ये हुआ कि क्रोकोडाइल के जो दांत के बीच में कैविटीज खराब होने का चांस था वो नहीं होगा, क्योंकि उसको वहां से मांस को निकाला जा रहा है बर्ड के द्वारा। इस बर्ड को फायदा हुआ, इस बर्ड को फूड मिल गया और इसको आसानी मिल गया, ये इससे दूर हो गया। क्या मैं बोलूं एक बात, जो इसको फायदा हुआ इसको भी फायदा हुआ, लेकिन ये म्यूचुअलिज्म नहीं है, प्रोटो Co-Operation क्यों है? क्योंकि ये इतना ज्यादा क्रोकोडाइल के लिए नेसेसरी नहीं है कि अगर ये बर्ड खत्म हो जाएगा तो क्रोकोडाइल खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर किसी दिन ऐसा हुआ ये बर्ड नहीं आया, कोई और आएगा।
एक कभी ऐसा हुआ कि क्रोकोडाइल के पास खाना नहीं मिला, इससे अच्छा मिलेगा, ये वहां चला जाएगा। यानी रिलेशन में दोनों को फायदा तो है, लेकिन इतना ज्यादा एक दूसरे पर ये लोग निर्भर नहीं है कि ये खत्म तो वो खत्म। तो मैं कहूं क्रोकोडाइल को यह फायदा हुआ कि पैरासाइट से रिलीज हो गया, मांस वगैरह इसका यहां से निकाला गया, बर्ड को फूड मिल गया। अब सवाल यह है कि सर ये जो बर्ड है, ये बर्ड इसके अंदर जाएगा, ये तो इसको भी खा सकता है, ये इसका फूड नहीं है बच्चों। ध्यान रहे आपको, कुछ बच्चा का माइंड में आ रहा है कि सर ये इसको क्यों नहीं खा रहा है, अगर ये इसको खाएगा फिर दूसरा दिन ये बर्ड नहीं आएगा। और नेचर में ऐसा पाया गया एनवायरमेंट के कि जो ऑर्गेनिज्म को, जिस ऑर्गेनिज्म का जरूरत नहीं है वो उसको नहीं हानि पहुंचाता है। जैसे एग्जांपल, अगर एक लॉयन, क्या एक लॉयन जब चलता है फॉरेस्ट में, क्या वो तितली को खाते रहता है? क्या वो अगल बगल के इंसेक्ट्स को नुकसान पहुंचाएगा? नहीं, वो उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उसको खाने का कोशिश भी नहीं करेगा, वो उसका फूड नहीं है बच्चों, ये इसको नहीं खाएगा। यार मुंह खोल के बैठा था, जब फायदा हो ही रहा है तो फिर क्यों ना फायदा उठा लिया जाए। इसको भी फायदा हो गया, इसको यहाँ मांस मिल गया, खाने को फूड मिल गया, इसको भी फायदा हो गया, इसका दांत साफ हो गया फ्री फोकट में। चलिए अगर मैं इसका एक और लास्ट एग्जांपल बोलूं, उसका नाम एग्जांपल है hermit crab and sea anemone. ये वही सी एनिमोन है जिसका टेंटिकल्स होते हैं और ये टेंटिकल्स से न्यूरोटॉक्सिन छोड़ के दूसरा ऑर्गेनिज्म को पैरासाइट पैरालाइज कर सकता है। चलिए अगर मैं बात करूं हर्मिट क्रैब का, ये इस प्रकार का क्रैब होता है, समुद्र में पाया जाता है, जो अक्सर डरे और सहमे टाइप से होते हैं, यानी इसको बहुत ज्यादा असुरक्षित महसूस करता है। ये ये क्रैब जो होता है, ये सबसे पहले किसी और क्रैब का सेल को, किसी समुद्र जीव का सेल को खोजते हैं और उसके अंदर ये घुस जाते हैं। यानी ये टूटा फूटा सेल समुद्र में पड़ा हुआ था, ये उसके अंदर जाके घुस गया। ये उसके अंदर जब जाके घुस गया, ये इस प्रकार से रह रहा है। सी एनिमोन वैसे ही किनारे से फिसल कर इसके ऊपर आ गया। सी एनिमोन सेसाइल नेचर का होता है। सी एनिमोन एक जगह से दूसरे जगह नहीं जा सकता है, अक्सर वो एक ही जगह फिक्स होता है। लेकिन आज सी एनिमोन के लिए मजे वाला बात क्या हो गया, सी एनिमोन इसको ऊपर बैठ रहा है, ये क्रैब जहां जहां जाएगा सी एनिमोन उसके साथ साथ चलेगा। और ये स्ट्रक्चर बहुत भयानक हो गया। आज तक किसी ने सी एनिमोन को चलते हुए नहीं देखा, वैसे भी तो ये खतरनाक है, लेकिन आज सी एनिमोन को देख के एक्स्ट्रा डर रहा है सब, क्योंकि सी एनिमोन चलते हुए नजर आ रहे हैं। इस बात के लिए इसको भी प्रोटेक्शन का फुल गारंटी मिल गया, कोई भी इसके करीब नहीं आएगा सी एनिमोन के डर से। और सी एनिमोन को क्या फायदा हुआ, वैरायटी ऑफ फूड मिल रहा है, अलग अलग जगह देखने को मिल रहा है, ये हर एक जगह जाएगा, जहां जहां ये जाएगा वहां वहां ये जाएगा। अब मेरा सवाल आपसे है, क्या यह हर्मिट क्रैब हमेशा इसके अंदर रहेगा? नहीं, ये कभी ना कभी यहां से निकलेगा, ये भी कभी ना कभी इसका साथ छोड़ेगा।
ये म्यूचुअलिज्म वाला रिलेशन नहीं है। जरूरी नहीं है कि हर्मिट क्रैब हमेशा यहाँ रहेगा, वो सेल बदलेगा, सेल बदलेगा, ये भी बदलेगा, ये म्यूचुअलिज्म नहीं है। लेकिन फायदा है, दोनों को फायदा है। दोनों को फायदा क्या हुआ सर? सी एनिमोन को और ज्यादा, हर्मिट क्रैब को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिल गया, जो कि इसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और सी एनिमोन को अलग-अलग लोकेशन जाके अलग-अलग वैरायटी का फूड मिल गया। ऐसे तो हम लोग मानते हैं जो ये रिलेशन है वो प्रोटो Co-Operation का ही है, लेकिन कुछ साइंटिस्ट का कहना यह है ये कॉमनसेलिज्म है। कॉमनसेलिज्म क्या है? वो मानते हैं कि वैरायटी ऑफ फूड है वो सी एनिमोन के लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रखता है। अगर मैं इस सी एनिमोन को इसको अगर मैं इसको जीरो कर दूं और इसको प्लस कर दूं सिर्फ प्रोटेक्शन, तो यही कॉमनसेलिज्म बन जाएगा। तो अलग-अलग है, लेकिन मेरा कहना यह है अगर आपको ऑप्शन में, पहला ऑप्शन में अगर आपको प्रोटो Co-Operation मिले उसको टिक कीजिए, वो ना रहे तब कॉमनसेलिज्म टिक कीजिए। अब देखिए यहाँ हर्मिट क्रैब जो है वो सी एनिमोन को ट्रांसपोर्टेशन भी दे रहा है। ये हर्मिट क्रैब जहां जहां जाएगा सी एनिमोन साथ साथ जाएगा, ये उसको फूड का वैरायटी भी दे रहा है और ये इसको प्रोटेक्शन दिया, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी था। ठीक है बच्चों, आप लोग सबसे पहले इसको नोट कीजिए, ये प्रोटो Co-Operation था, इसका और कुछ इसमें कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे। हाँ बच्चों, प्रोटो Co-Operation हम लोग पढ़ रहे थे, पढ़ते पढ़ते हम लोग उसका एक कंट्रोवर्शियल पॉइंट देखे, वो है सी एनिमोन और हर्मिट क्रैब। लेकिन सवाल यह है कि सर आप कंफ्यूज तो कर रहे हैं, लेकिन एग्जाम में क्या टिक करेंगे वो हमें एग्जैक्ट बताइए, क्योंकि हमें तो देना है पेपर। तो बच्चों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर ये सवाल रहे interaction between hermit crab and sea anemone, अगर ऑप्शन में आपका प्रोटो Co-Operation है तो फिर तो कुछ सोचना ही नहीं आपको। अगर ऑप्शन में प्रोटो Co-Operation है तो हंड्रेड परसेंट आंसर वही जाएगा। लेकिन सर अगर ऑप्शन में प्रोटो Co-Operation नहीं है तो जाएगा आपका कॉमनसेलिज्म। ध्यान रहे बच्चों, अगर ऑप्शन इस प्रकार का रहेगा वहां कहीं भी प्रोटो Co-Operation, मैंने पहला प्रायोरिटी आपको प्रोटो Co-Operation को ही देना है, लेकिन अगर वो नहीं रहा बाई चांस तो कॉमनसेलिज्म देना है। ठीक है बच्चों, अब देखिए, अब हम लोग जो इंटरेक्शन पढ़ लिया, म्यूचुअलिज्म, कॉमनसेलिज्म, प्रोटो Co-Operation, बहुत लंबा तीन लेक्चर में हो रहा है, तीन लेक्चर से हम लोग यही कर रहे हैं। तो सर उसको थोड़ा समराइज करते हैं। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और नीट वाला तो बहुत ही आसान सवाल पूछते हैं बच्चों, सवाल तो इधर से ही आएगा और इसी टाइप से आएगा, बट मैंने डिटेल में इसीलिए आपको बताया ताकि आप जो एग्जाम दे तो वहां तक आप याद रख पाए। चलिए बच्चों हम लोग समराइज करते हैं। हमने म्यूचुअलिज्म पढ़ा, यानी दो स्पीसीज के बीच में ऐसा इंटरेक्शन जो दोनों स्पीसीज एक दूसरे पर हंड्रेड परसेंट निर्भर हो। ठीक है, पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों को फायदा। इसका एग्जांपल हमने देखा टर्माइट ट्राइकोनिम्फा, टर्माइट ने ट्राइकोनिम्फा को अपने अंदर रखा था सेलुलोज को डाइजेस्ट करवाने के लिए। फिर हमने पढ़ा माइकोराइजा यानी फंजाई का और प्लांट रूट। फिर हमने पढ़ा लाइकेन, लाइकेन में एल्गल पार्ट और ये फंगल पार्ट। हमने स्लेब और मास्टर वाला केस भी इसी में पढ़ा था, यानी हेलोटिज्म। फिर हमने फिग और वास्प, यानी वास्प कैसे फिग ट्री का इन्फ्लोरेसेंस में जाके वहां कैसे अंडा दे रहा था, फिर कैसे कैसे वहां पॉलिनेशन किया, ये सब। फिर हमने युक्का और प्रोनिवर का कुछ ऐसा ही। फिर ऑर्किड और बम्बल बी में मैंने पढ़ा सेक्सुअल डिसिट, आपको बताया कि जो बम्बल बी होता है वो कैसे ऑर्किड का पेटल के साथ जो सेक्सुअल डिसिट करता है, यानी सेक्स को, सेक्स एक्साइटमेंट को कंप्लीट करने के लिए वो वहां पर जाता है। फिर उसके बाद हम लोग कॉमनसेलिज्म पढ़ रहे थे, यानी ऐसा इंटरेक्शन जिसमें एक स्पीसीज को जीरो बेनिफिट और एक को प्लस। जैसे कि हम बोले लियानास और ट्री, लियानास जो होता है वो ट्री के ऊपर ऐसे ऐसे लिपट कर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में चढ़ते हैं, उसमें इसको तो फायदा हो रहा है लेकिन ट्री का कोई नुकसान ना कोई फायदा। फिर एपिफाइट्स यानी कुछ प्लांट जो प्लांट्स के ऊपर, जैसे ऑर्किड को मैंने बताया कि मैंगो ट्री के ऊपर उगता है। फिर मैंने सकर फिश और शार्क ये इसके साथ चिपके हुए रहते हैं। फिर पायलट फिश और शार्क ये चिपके हुए नहीं रहते हैं। फिर मैंने बताया इकोलाई और ह्यूमन इंटेस्टाइन जो है, इकोलाई का तो बेनिफिट है ना ह्यूमन, ना ही कोई फायदा ना ही कोई नुकसान। फिर मैंने क्लाउन फिश और सी एनिमोन ये बताया आपको। फिर बार्निकल और वेल का। फिर हमने cattle and cattle egret bird, ये जो है एक एक करके मैंने आपको बहुत डिटेल से बताया हुआ है। हम लोग समराइज कर रहे हैं क्योंकि इसके बाद जो इंटरेक्शन है वो पॉजिटिव वाला इंटरेक्शन नहीं है। अब हम लोग नेगेटिव इंटरेक्शन पढ़ेंगे इसके बाद, जो नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे हम लोग। तो उसके बाद फिर प्रोटो Co-Operation आपको बताया, यानी प्रोटो Co-Operation में एक दूसरे को फायदा है लेकिन एक दूसरे के लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि वो खत्म तो वो खत्म। मैंने राइनासोर्स और टिक बर्ड का बात किया, जो राइनासोर्स जो है वो टिक बर्ड जो आते हैं राइनासोर के ऊपर से उसका पैरासाइट लीच वगैरह खाता है, इसमें इसको भी फायदा है, आराम मिल रहा है, इसको फूड मिल रहा है। बट अगर टिक बर्ड नहीं आएगा कोई और बर्ड आएगा, ये राइनासोर नहीं रहेगा उसकी जगह, कोई और जो मड में बात करता है उससे ये काम करेगा। फिर क्रोकोडाइल और बर्ड, क्रोकोडाइल जो है बर्ड जो है क्रोकोडाइल का दांत के बीच से मांस को निकालता है, पैरासाइट्स को निकालता है। अगर क्रोकोडाइल नहीं रहेगा तो किसी और से ये काम करेगा, और ये बर्ड नहीं आएगा कोई और बर्ड करेगा। फिर हमने हर्मिट क्रैब और सी एनिमोन का, इसका मैंने आपको बताया कि इसका पहला जो है हमें प्रायोरिटी इसको रखना है। अगर यहाँ ये पहला प्रायोरिटी क्या प्रॉब्लम हो रहा था, जो हर्मिट क्रैब है वो बहुत ही डरता है, प्रोटेक्शन उसको ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसके लिए, तो ये दूसरे क्रैब का खोल वगैरह यानी सेल वगैरह में जाके घुस जाता है, जो कि ऑलरेडी डेड हो चुका है, खाली सेल बचा उसमें घुस जाता है। फिर उसके ऊपर आके सी एनिमोन बैठ जाता है, और जहां जहां क्रैब जाएगा सेल जाएगा, सेल के ऊपर से आपका सी एनिमोन जाएगा, सी एनिमोन जाएगा तो उसको बेनिफिट क्या हुआ, अलग अलग वैरायटी का फूड मिल रहा है। और हर्मिट क्रैब को क्या बेनिफिट हो रहा है, उसको ये बेनिफिट हो रहा है, उसको प्रोटेक्शन मिल रहा है। बट कुछ साइंटिस्ट का ये मानना है कि जो हर्मिट क्रैब को प्रोटेक्शन मिल रहा है वो तो बहुत जरूरी था, मिल गया, बट जो variety of food sea anemone को मिल रहा है उसको लोग काउंट बोले ये काउंटेबल नहीं है, इसको ये काउंटेबल बेनिफिट नहीं है, ये उतना ज्यादा इसके लिए variety of food sea anemone के लिए मायने नहीं रखता है। अगर हम इसको जीरो कर दें और इसको प्लस कर दें तो फिर ये कॉमनसेलिज्म बन जाएगा। बट पहला प्रायोरिटी ये रहा। ठीक है बच्चों, ये जो लेक्चर है ये लेक्चर हम लोग पॉजिटिव इंटरेक्शन का लास्ट लेक्चर है। इसके बाद हम लोग नेगेटिव इंटरेक्शन शुरू करेंगे। हमने डिटेल में आपको एक एक चीज एक एक पॉइंट बताया हुआ है। अगर फिर भी आपको कहीं प्रॉब्लम है तो बार बार वीडियो को देखिए, पॉज कीजिए, नोट्स बनाते हुए चलना आपको। मैं इतना डिटेल से इसीलिए बता रहा हूं ताकि आप नोट्स, और ये सिर्फ नीट के लिए नहीं बल्कि ओलंपियाड तक आराम से क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इतना डिटेल से बताने का एक ही मकसद है, आपका कॉन्सेप्ट कहीं छूट ना जाए, कहीं रह ना जाए। ठीक है बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हाँ कमेंट बॉक्स आपका इंतजार कर रहा है, मैं कमेंट पढ़ूंगा आपका, अब जरूर अपना नाम लिख के भेजिए। Thanks बच्चों।